Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel PANACEA for competitive examinations and I am Piyush. तो आपका भी rrb ntpc का 15 फरवरी का जो एग्जामिनेशन है शिफ्ट 1 का ये कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पर हम सीधा मुद्दे की बात करेंगे, जो क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं उनके आंसर्स देखेंगे, उनके बारे में एक्स्ट्रा डिटेलिंग वगैरह देखेंगे। और इसके अलावा आपका एक जो क्वेश्चंस मैं लेके आता हूँ हमेशा वेरीफाई करके ही लेके आता हूँ, सो डोंट वरी कि क्वेश्चंस आपके 100% जेन्युइन ही रहेंगे, ठीक है। सीधा आप सेशन पे आते हैं और इसको शुरू करेंगे। ऑल राइट, तो एक एक करके मैं आपको क्वेश्चंस बताता जाऊंगा, आप उनको देखते जाना है। और इस सेशन की जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, PANACEA फॉर COMPETITIVE EXAMINATIONS करके, जो अपने चैनल का नाम है ना वो सर्च कर लेना, टेलीग्राम पे मिल जाएगा, ठीक है। चलो देखो, अब यहाँ पे पहला क्वेश्चन आपका पूछा गया कि जो भीम ऐप है, क्या पूछा गया, जो भीम ऐप है ना इसकी फुल फॉर्म क्या है। तो भीम ऐप की फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए क्या है भाई, बी एम, बी एच से हो जाता है आपका भारत, इसके बाद आपका जो I am है ये हो जाता है इंटरफेस फॉर मनी। क्या हो जाएगा, भारत इंटरफेस फॉर मनी। अब देखो एक और क्वेश्चन बड़ा ही प्यारा पूछा गया यहाँ पे, इंडिया में ऐसे कौन से पीएम हैं, क्या पूछा जा रहा है, इंडिया के ऐसे कौन से पीएम हैं जो पैदा हुए यानी कि बॉर्न हुए अपने इंडिपेंडेंस से पहले, मतलब इंडिपेंडेंस के बाद, ठीक है, यानी कि जब भारत को आज़ादी मिल गई 1947 के बाद इंडिया के कौन से पीएम पैदा हुए हैं, तो ये हुए हैं one and only Narendra Modi, ठीक है, क्योंकि नरेंद्र मोदी की जो, अ, डेट ऑफ बर्थ है वो है 1950 की, ठीक है, कौन सी है, 1950 की है। और अगर मैं पर्टिकुलर डेट की बात करूं तो ये भी अब आपको याद हो जानी चाहिए, ठीक है, पूछा जा सकता है आने वाले क्वेश्चंस में भी। तो ये इनकी डेट जो है सितंबर 1950 के जो है अप्रॉक्स ये इनकी, अ, डेट ऑफ बर्थ है, ध्यान में रखना। तो अभी ये अराउंड 70 प्लस ईयर्स के हो गए हैं और इनकी जो पैदा हुए हैं ये तो नाइन, अपनी इंडिपेंडेंस मिलने के बाद हुए हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो, थर्ड वाला में पूछा गया कि कोविड नाइन्टीन से, कोविड नाइन्टीन से जो पहली डेथ हुई, फर्स्ट डेथ इंडिया में, क्या पूछा जा रहा है देखो। अच्छा, कोविड नाइन्टीन से देखो अब क्वेश्चन पूछने स्टार्ट हो गए हैं, तो ये चीज़ भी ध्यान में रखना। फर्स्ट डेथ जो हुई है वो कौन से स्टेट में हुई ये पूछा गया, ठीक है। जो पहली डेथ हुई है कोविड नाइन्टीन की वजह से वो कौन से स्टेट में हुई है। बेटा सेकंड, मैं इसको थोड़ा सा जो है पेन को मोटा कर लेता हूँ। देखो कौन से स्टेट में हुई है, तो ये हुई है पहली कर्नाटका में, ठीक है। कहाँ पर हुई है पहली डेथ, कर्नाटका में हुई थी। और एक 76 ईयर्स के जो है पर्सन थे उनकी यहाँ पर कोविड नाइन्टीन से पहली डेथ हो गई थी। क्लियर है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ रहे हैं, फोर्थ वाला क्वेश्चन देखो, यहाँ पे आपसे अगेन एमबी की फुल फॉर्म पूछ ली गई, इजी क्वेश्चन है। एमबी की फुल फॉर्म क्या होती है, मेगाबाइट होती है, ठीक है। क्या होती है भाई, मेगाबाइट होती है, ध्यान में रखना। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आ रहे हैं, फिफ्थ वाला देखो, इसमें आपसे पूछा गया था कि, अ, देखो क्वेश्चन आपका इस टाइप से था कि जो वन ट्वेंटी फोर्थ अमेंड, अब देखो बच्चे ने बताया कि वन ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट करके पूछा था, लेकिन जहां तक मुझे लग रहा है आपको वन ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट बिल पूछा होगा, ठीक है। कि ये जो वन ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट बिल है ये किसको लेकर के था, ठीक है। तो ये बिल था, आपको पता होगा कि भाई 10% का जो अब रिजर्वेशन है ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के कैंडिडेट को मिलने लग गया है, यानी कि इकोनॉमिकली बैकवर्ड जो सिटीजन्स होते हैं उनको ई डब्ल्यू एस का कोटा मिल जाता है यहाँ पे।
तो ये जो है आपका वन ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट बिल जो 2019 में आया है, इसके ही रिगार्डिंग था, ठीक है। तो ये सबसे लास्ट वाला भी है, ये चीज़ भी ध्यान में रखना, क्लियर है। अगले क्वेश्चन पे आ रहे हैं, नेक्स्ट वाला सिक्स्थ वाला क्वेश्चन देखो, इसमें आपसे क्या पूछा गया, देखो इसमें आपसे पूछा गया कि इंडिया की, अब देखो इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया कि इंडिया की फर्स्ट इंडियन फीमेल जज। अब यहाँ पर देखो दो बातें हो सकती हैं कि आपका या तो सुप्रीम ऐसा पूछा होगा फर्स्ट इंडियन फीमेल जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट, ठीक है, या फिर आपसे अकेला ये लिख के दिया होगा। अगर अकेला इतना लिख करके दिया है तो इसका आंसर हो जाएगा आपका अन्ना चंदी, ठीक है, क्या हो जाएगा, अन्ना चंदी हो जाएगा। अगर आपसे पूछ ले सुप्रीम कोर्ट की, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला भारतीय जज कौन सी थी, तो ये थी भाई फातिमा बीवी, ठीक है, कौन थी ये, ये थी फातिमा बीवी। ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। तो दोनों बातें ध्यान में रखोगे ना, कोई दिक्कत परेशानी समस्या हो तो नीचे कमेंट करके बताओ, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आ रहे हैं, सेवन्थ वाला क्वेश्चन देखो। सेवन्थ इसमें आपसे पूछा गया कि जो क्विट इंडिया मूवमेंट है, अब बात ध्यान से देखना, क्वेश्चन इन्होंने थोड़ा सा घुमा दिया है। जो क्विट इंडिया मूवमेंट था, क्विट इंडिया मूवमेंट हुआ था, अभी अगर हम बात करें इसे 2021 में आपका पूछा गया होगा, तो 2021 में क्विट इंडिया मूवमेंट को कितने साल हो चुके हैं, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पर पता होना चाहिए कि भाई क्विट इंडिया मूवमेंट हुआ था 1942 में। 1942 में अगर हुआ है और आज चल रहा है आपका 2021, तो कितने साल हो गए होंगे, यानी कि 58 साल तो यहाँ मान लो 2000 तक के, इसके बाद 21 ईयर्स ये हो जाएंगे, यानी सेवेंटी नाइन्थ ईयर चल रहा है आपका इसमें। आपका अगर हम 2021 की बात करें तो इसमें अभी हमारा सेवेंटी नाइन्थ चल रहा है। अगर 2020 की बात करें तो तब आपका सेवेंटी एट्थ ईयर चल रहा था, ठीक है, बात समझ में आ गई। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, सिक्स्थ वाला क्वेश्चन देखो, सिक्स्थ नंबर का क्वेश्चन में आ, देखते हैं हम यहाँ पे। तो इसमें आपसे पूछा गया था कि आ, देखो क्वेश्चन आपका कुछ इस तरीके से था, वेट अ सेकेंड, ओके, इसमें था आपका 1857 का जो रिवॉल्ट था, क्वेश्चन था आपका कि जो 1857 का रिवॉल्ट हुआ, इसको एक बुक में जो है लिखा गया है, इस बुक का नाम क्या था, सिविल, आ, सिविल नहीं सॉरी, आपका सिविल वाली बुक तो अलग है, इसमें रिबेलियन 1857 करके था, ठीक है, रिबेलियन 1857। तो ये जो बेसिकली बुक है, ठीक है, इस नाम की बुक है, ये आपकी ईयर कौन से ईयर में लिखी गई थी, 1957 में, ये चीज़ तो हो गई। तो ये किसने लिखी थी, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया, तो ये लिखी थी पीसी जोशी ने, ठीक है, किसने लिखी थी भाई, पीसी जोशी ने लिखी। अगले क्वेश्चन पे आ रहे हैं, कितने क्वेश्चंस हो गए आपके, सिक्स कहाँ से हुए, ये तो आपका एट्थ क्वेश्चन था, है ना, एट क्वेश्चन हो गए हैं, नाइन्थ वाले क्वेश्चन पे आते हैं। देखो इसमें आपसे पूछा गया एक एलिफेंट टेम्पल करके बच्चे ने बताया है, देखो एलिफेंट टेम्पल, तो देखो यहाँ पे आपकी दो पॉसिबिलिटी अगेन बन सकती हैं, क्योंकि बच्चे ने जो है पूरा क्वेश्चन बताया नहीं है। अगर आपको एलिफेंट टेम्पल करके पूछा गया, या तो क्वेश्चन ये हो सकता है कि एलिफेंटा केव्स में कौन से भगवान का जो है टेम्पल है, क्योंकि ये क्वेश्चन ntpc में एक बार आ भी चुका है अभी।
तो अगर एलिफेंटा केव्स में टेंपल करके पूछा जाए तो यहाँ पर जो है शिव जी का टेंपल है। कहाँ पर ये सिचुएटेड है तो मुंबई के घोरापोड़ा का, घोरापोड़ा जो वहाँ पे आइलैंड टाइप का है उसके पास जो है ये सिचुएटेड है। एलिफेंटा उसको आइलैंड भी बोलते हैं, ठीक है। एलिफेंटा केव्स हो गई। अब दूसरी पॉसिबिलिटी यहाँ पर एक ये भी बनती है कि आपके जो एलिफेंट टेंपल है ना, ये आपका एक थाईलैंड में भी सिचुएटेड है, ठीक है। थाईलैंड में आपका ये एलिफेंट टेंपल बना हुआ है और इसका जो एक्चुअल नाम है वो है वट बन रई, ठीक है। वट वन राई जो है इसका नाम है। अगर आप इसे गूगल पे सर्च करोगे तो टेंपल अगर आप देखोगे ना तो पूरा एलिफेंट की शेप में ही बना हुआ है, इसको एलिफेंट टेंपल भी बोलते हैं इसलिए, ठीक है। तो ये है आपका थाईलैंड में, तो ये चीज़ हो जाएगी। अब मुझे एक बार जिन लोगों ने एग्जामिनेशन दिया है आज का, वो ये बताना आपका एक्चुअल क्वेश्चन क्या आया हुआ था, ठीक है। और जो बच्चे बताते हैं ना, अगर आपको पूरी चीज़ें याद होती हैं तो एक बार उसे कंफर्म कर, आ, कर दिया करो, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आ रहे हैं, टेंथ वाला क्वेश्चन देखो, इसमें आपसे पूछा गया, आ, देखो इसमें आपसे क्या पूछा गया, जो पैरालंपिक है, पैरालंपिक है इसमें आपका कुछ गोल्ड मेडल करके पूछा गया था। ये बच्चे ने बताया नहीं कौन से वाले पैरालंपिक में आपका गोल्ड मेडल पूछा गया है, तो ये क्वेश्चन अगर इससे रिलेटेड आपका आया था, पूरा क्वेश्चन मुझे एक बार आप लोग कंफर्म करके बताएंगे, ठीक है ना। ये हो गया आपका। फिर देखो ऐसे ही एक क्वेश्चन आपका आया हुआ था बैक्टीरिया के कुछ डिसीज से रिलेटेड, तो बैक्टीरियल डिजीज उसमें आपका पूछा गया कि बैक्टीरिया से कौन सा डिजीज होता है, तो ये चीज़ भी आपको अब देखो ऑप्शन सही करनी थी। बाकी फिर मैं आपको और बताता हूँ जो बच्चों ने थोड़ा टूटी फूटी भाषा में बताया है। एक आपका पेप्सिन करके बताया है, पेप्सिन करके कुछ एक क्वेश्चन आया था। फिर आपका देखो एक क्वेश्चन आया था यूनिसेफ को लेकर के, ठीक है, यूनिसेफ को लेकर के क्वेश्चन आया था और इसमें बड़ा ही लल्लू पंजू क्वेश्चन था ना, आपको लैंग्वेज टाइप में कुछ क्वेश्चन था कि बच्चों से रिलेटेड आपको कोई एक ऑर्गेनाइजेशन का नाम बताना था, ऑप्शन में यूनिसेफ दे रखा था, तो फिलहाल यही आपका राइट आंसर होना था। बाकी के तीन ऑप्शन अगर आपको याद हो तो वो भी नीचे कमेंट करके बता देना, ठीक है। तो ये तो हो गए आज के कुछ क्वेश्चन जो कि मेरे पास में आ पाए हैं। अगर आप लोगों के पास और भी क्वेश्चन हो तो नीचे टाइप करके जरूर बताना कमेंट सेक्शन में। एंड यहीं पर आज के सेशन को एंड करेंगे। Thank you so much, God bless you all, take care and bye bye.